बिहार के अंदर चलने वाली जितनी भी पैसेंजर गाड़ियां हैं, यानी वैसे गाड़ी जो यात्रियों को ढोते हैं, जैसे ऑटो हो या बस हो, इन गाड़ियों के लिए बिहार सरकार ने एक खास नियम बनाया है और अगर नियम का पालन नहीं होता है तो सीधे इनका परमिट रद्द किया जाएगा। बिहार सरकार के जो transportdepartment है उनके तरफ से ये नियम बनाया गया है और इस नियम के तहत गाड़ियों में एक खास मशीन लगाई जाएगी और इस मशीन का काम होगा कि गाड़ी चलकर कहां जा रही है, किस रास्ते पे है, कब खुली कब बंद हुई, इन तमाम चीज़ों की जानकारी जो transportdepartment है, इससे जुड़े अधिकारी है, जो टीम इस पे काम करेगी उनके पास मौजूद रहेगी। और अगर ये काम गाड़ी वाले नहीं करवाते हैं जो सार्वजनिक रूप से यात्रियों को ढोते हैं, और ऐसे वाहनों में अगर ये मशीन नहीं लगेगी तो इनका परमिट तत्काल रद्द कर दिया जाएगा। एक खास मशीन जिसको वी एल टी डी कहा जा रहा है, यानी व्हीकल लोकेशन Tracking device, जो ट्रैक करेगी कि गाड़ी किधर जा रही है, कहाँ जा रही है, जिधर जाने का परमिट है वहाँ पे है या कहीं और जा रही है। और ये नियम अब एकदम प्रभावी ढंग से बिहार के सभी भी जितने भी यात्रियों को ढोने वाले पैसेंजर गाड़ियां हैं इन सब पर लगेगा। अब इसके बारे में क्या कुछ नियम बना है विस्तार से इस पर वीडियो में आगे बात करेंगे, पर उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। बिहार सरकार का transportdepartment meeting करता है और उस मीटिंग का मुख्य निष्कर्ष यही निकलता है कि जितने भी सार्वजनिक यात्री वाहन हैं जो यात्रियों को ढोने का काम करते हैं, तमाम अलग अलग क्षेत्रों में घूमते हैं और यात्रियों को यहाँ से वहाँ पहुँचाने का काम करते हैं, इन वाहनों में व्हीकल लोकेशन Tracking device यानी वी एल टी डी लगाना अब अनिवार्य कर दिया जाएगा। इसका काम होगा कि ये जिधर भी ये गाड़ी जा रहे हैं इनका लोकेशन हमेशा पल पल का लोकेशन अपडेट होते रहेगा और बिना व्हीकल लोकेशन Tracking device यानी वी एल टी डी के जो भी गाड़ी घूमेंगे, यात्रियों को बैठा कर लेकर जाएंगे, तो इनका परमिट या तो जारी ही नहीं किया जाएगा। अगर नए गाड़ी हैं और उन पे ऐसा बन रहा है पैसेंजर गाड़ियों के रूप में अगर इनका उपयोग करता करना है नया लेते समय, तो इनका परमिट ही नहीं बनेगा अगर ये मशीन नहीं लगता है। लेकिन जो पुरानी गाड़ियां हैं अगर वो काम कर रही हैं, पहले से चल रही हैं और उसमें ये मशीन नहीं लगाया जा रहा है, तो उन वाहनों का भी यह परमिट रद्द किया जाएगा, तुरंत इस पर एक्शन होगा। अब इसके लिए तमाम तरीके के नियम बन रहे हैं। एक तो सबसे पहला नियम यही है कि जितनी भी गाड़ियां हैं जिसमें अभी तक ये जो डिवाइस है वी एल टी डी ये नहीं लग रहा था, तो इनमें अब ये डिवाइस लगाना पड़ेगा या मशीन लगाना पड़ेगा, जिससे transportdepartment को पल पल की जानकारी मिलती रही, इसका हमेशा जो लोकेशन है वो अपडेट होता रहे, वो उनको पता रहे कि गाड़ी कहाँ घूमी है और ऐसा कोई भी आपात स्थिति आता है तो उस समय ये लोग आसानी से इस गाड़ी को खोज सके, इसका पूरा जो डाटा है वो अपडेट होता रहे।
अब इसके बाद और नियम है कि अगर ये वी एल टी डी मशीन लग जाता है और उसके बाद लगने के बाद ये जो ड्राइवर हैं वो इसको उपयोग में नहीं लाते हैं, इसको बंद करके रखते हैं, यानी ये एक्टिव नहीं हो, सक्रिय नहीं हो, जैसा कि ऑटो वाले मीटर के साथ करते हैं कि मीटर तो लगा होता है नियम का पालन करने के लिए, लेकिन मीटर से चलते नहीं हैं, तो ऐसे समय में अगर वो लोग पकड़े जाते हैं तो उनके ऊपर कार्रवाई होगी और तुरंत उनका जो परमिट है वो रद्द कर दिया जाएगा। इसके बाद अगर ऐसी स्थिति में पकड़े गए और रद्द होता है तो राज्य परिवहन प्राधिकार जो है उसकी बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि पंद्रह दिन के अंदर में अपने वाहन का जो वी एल टी डी कनेक्शन है, जो मशीन है, उसको ठीक कराना होगा, उसको सही सलामत काम पे लगाना होगा। और जब ऐसा हो जाएगा तो फिर से इसका साक्ष्य यानी प्रूफ ले जाकर जो प्राधिकार है जहां से ये सब कुछ हो रहा है वहां पे आप प्रूफ जाकर जमा करेंगे, तब फिर से आपका परमिट दोबारा से रिन्यूअल हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा। अब इसके लिए इसमें बैठक में और भी नए नए नियम बने, जैसे पंद्रह साल से अगर पुराना कोई गाड़ी है, जैसे पुराने बस हैं, तो उनको शहरी क्षेत्रों में नहीं आने दिया जाएगा। जैसे पटना नगर निगम का एरिया हुआ, दानापुर नगर परिषद है, फुलवारी शरीफ का एरिया हुआ, इसके अलावा मुजफ्फरपुर जो स्मार्ट सिटी है उधर नगर निगम, ऐसे जैसे कई अलग अलग नगर निगम का एरिया है जहाँ पे भीड़ भाड़ रहती है, जो शहरी क्षेत्र है, तो वहाँ पर पंद्रह साल से पुराने वाहनों को चलाने से रोक दिया जाएगा, उनका परिचालन वहाँ पे नहीं होगा। और इस परमिट को लेकर खास तरीके से ये बैठक था। अब परमिट के लिए और सारे भी नियम हैं। अब जो गाड़ी जिनको ये परमिट मिल जाएगा, मतलब कि वी एल टी डी मशीन लग जाएगी, Tracking Device लग जाएगा, तब परमिट मिलेगा। तो सभी बसों पर या ऑटो वाले हों उन पर उसके जो शीशे पे या आगे कहीं भी एक जगह जो स्थान निर्धारित किया जाएगा जहां से स्पष्ट रूप से परमिटधारी का नाम दिख सके, आपको जो परमिट मिला है उसकी संख्या क्या है, ये सब एकदम ऊपर ही लगाना होगा। यह अनिवार्य कर दिया गया है कि कोई भी बस हो, कोई भी ऑटो हो जो चल रही है, तो उस पर अगर वो वी एल टी डी मशीन जो लोकेशन Tracking Device का मशीन लगा है और उसके लिए परमिट मिला है, तो ऊपर ही स्पष्ट रूप से दिखना चाहिए कि इसमें क्या क्या होना चाहिए। इसमें परमिटधारी का नाम, जिसके नाम पे ये परमिट मिला है उसका पता, फिर उसके बाद परमिट का जो नंबर है, वो जो संख्या है वो, इसका वैधता कब तक है, ये कब तक रहेगा, कब समाप्त हो जाएगा, ये सब अंकित करवा के रखना है ताकि वो कोई भी पुलिस चेक करती है या कोई भी चेक करती है वो तो दिख सके। इसके साथ साथ आपको कहाँ कहाँ का परमिट है, जैसे जो भी यात्रियों को ढोने वाली गाड़ियां हैं, जैसे कोई बस है तो उसका एक रूट निर्धारित होता है कि फलाने जगह से गाड़ी खुलेगी, फलाने जगह जाएगी और इसका रास्ता यही होने वाला है, रास्ता बदलाव ना हो तो इसलिए आपको मार्ग संख्या भी देना है, कहाँ से खुलेगा, कहाँ जाएगी, इन तमाम चीज़ों की जानकारी अब एकदम स्पष्ट रूप से ऊपर ही दिखेगी। बस के चालक कौन है यानी ड्राइवर कौन है, इसके कंडक्टर कौन है, उनका मोबाइल नंबर, हर चीज़ स्पष्ट रूप से एकदम बस के शीशे पर ही या कहीं भी ऐसा जगह जहां पे यात्री देख सके, सब कोई देख सके, वहां पे लगाना है। और अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो राज्य परिवहन प्राधिकार द्वारा बस का परमिट तुरंत रद्द कर दिया जाएगा और रद्द करने के बाद इसके साथ साथ कार्रवाई भी की जाएगी।
यानी जो ये लोकेशन Tracking Device है, इसको लेकर एकदम से transportdepartment बिहार सरकार सख्त रहने वाला है और जितनी भी गाड़ियां हैं जैसे यात्रियों को ढोती हैं, कमाई करती हैं, उनके लिए ये नया नियम अब बन के तैयार हुआ है जिसका पालन करना ही पड़ेगा। बाकी आप इससे कितने सहमत हैं, असहमत हैं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।